आज की इस वीडियो में न्यू बैक ऑफिस यानी कि O E S OnPassive ecosystem की रिगार्डिंग कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आप सभी को देना चाहता हूं, ताकि जो लोग रजिस्टर कर चुके हैं, जो लोग अंदर जा चुके हैं या कुछ लोग आ जाएंगे, एक दिन बाद आएंगे, दो दिन बाद आएंगे, तो उन सभी के लिए ये पॉइंट्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि वो लोग अच्छे से इसको समझ पाए। फ्रेंड, सबसे पहला पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ, पहले हम लोग जो जानते थे कि हमारा न्यू बैक ऑफिस का नेम क्या होगा, ओ बी एस यानी कि Onpassive बिजनेस सॉल्यूशन। लेकिन Onpassive इकोसिस्टम को लाइव करने से पहले पॉपअप मैसेज के जरिए हम सभी को बताया गया था कि हमारा नेम यहाँ पे चेंज हो रहा है, जो न्यू नेम होगा वो होगा Onpassive इकोसिस्टम, जिसका शॉर्टकट है ओ ई एस। तो अब आप कहीं भी टाइप करते हैं, लिखते हैं या किसी को बताते हैं, सो आपको यही बताना है हमारा जो न्यू बैक ऑफिस है उसका नेम है Onpassive इकोसिस्टम एंड उसका शॉर्टकट है ओ ई एस। प्लीज़ इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखिएगा फ्रेंड। दूसरा पॉइंट आप सभी को बताना चाहता हूं कि जब भी आपको लॉगिन करना हो, अगर आप रजिस्टर कर चुके हैं, आप इंटर कर चुके हैं, ठीक है ना, तो जब भी आपको दोबारा लॉगिन करना हो तो I think आप डायरेक्टली, मैंने चेक किया है, आप लोग डायरेक्टली क्रोम ब्राउजर या गूगल ब्राउजर के जरिए आप लॉगिन कर सकते हो, लेकिन अभी हमें नहीं करना है। जब हमें कंपनी इन्फॉर्मेशन दे कि आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हो तभी हमें करना है। अभी लॉगिन करने के लिए सिंपल आप अपना o founder dot in back office जो आपका है उसको ओपन कीजिए। वहाँ पर आपका डैशबोर्ड पर ही register to OnPassive ecosystem का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके लॉगिन पर जाइए, अपना पासवर्ड एंड यूजर नेम डालिए एंड उसके बाद इंटर कर जाइए। उसके बाद सारी चीज़ों को चेक कीजिए। इसी तरीके से हमें लॉगिन करना है, ठीक है ना। लॉगिन करने के बाद सबसे पहले क्या ओपन होता है, आपका डैशबोर्ड ओपन होता है Onpassive इकोसिस्टम का। सो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डैशबोर्ड के बारे में एंड Onpassive इकोसिस्टम में कुछ प्रोडक्ट भी हैं जिसके बारे में हम डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ Onpassive इकोसिस्टम के डैशबोर्ड के बारे में बात करने वाले हैं। उसमें जो इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, जो यहाँ पे ऑप्शंस हैं, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं ताकि आप उसके बारे में अच्छे से समझ पाओ फ्रेंड। सबसे पहला पॉइंट आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप लॉगिन करते हो Onpassive इकोसिस्टम को, सो डेफिनेटली उसको आप अगर मोबाइल के जरिए लॉगिन करते हो सो डेस्कटॉप साइट पे ही ओपन कीजिए एंड अगर आप लैपटॉप या डेस्कटॉप पे ओपन करते हो तो बहुत अच्छी बात है, आपको सारी चीज़ें अच्छे से दिखाई देंगी। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जब भी आप ओपन करोगे Onpassive इकोसिस्टम को लॉगिन करोगे सो डैशबोर्ड सबसे पहले आपके पास आ जाएगा एंड फ्रंट पेज पर ही कुछ यहाँ पे ऑप्शन रहेंगे जिसके बारे में आप देख सकते हो, समझ सकते हो, ठीक है ना। सबसे पहले मैं लेफ्ट साइड की बात करूँगा। लेफ्ट साइड में आप देखेंगे वहाँ पर आ, हमारा ओ फाउंडर का आइकन रहेगा, ठीक है ना। यहाँ पे आपका ओ नेट रहेगा, ओ मेल रहेगा एंड दो हमारे अपकमिंग प्रोडक्ट हैं, जैसे कि यहाँ पे ओ ट्रिम हो गया, ओ कनेक्ट हो गया, इस ये बहुत ही जल्दी हमारे पास आने वाला है यूज़ करने के लिए, तो उसका भी वहाँ पे मेंशन है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड एंड इसको आप डेफिनेटली क्लिक करके इसके बारे में आप नॉलेज ले सकते हो। उसके बाद फ्रंट पेज पर ही, डैशबोर्ड पर ही आपका my wallet balance आप देख सकते हो, उसको हम Welcome बोल, बोनस बोलते हैं, यानी कि आप onpassive में रजिस्टर हो चुके हो न्यू बैक ऑफिस में, तो वो उसका welcome bonus है, उसको भी आप देख सकते हो। उसके बाद आपका रेफरल लिंक वहाँ पे बोला जा रहा है कि बहुत ही जल्द अवेलेबल होने वाला, तो जब अवेलेबल हो जाएगा तो वहाँ पे शो करेगा, उसको आप किसी के साथ शेयर कर पाओगे, ठीक है। एंड उसके बाद वहाँ पे आपका टोटल यूज़र भी आप देख सकते हो, रीसेलर आप देख पाओगे। जब आपके लिंक के थ्रू कोई यहाँ पे प्रोडक्ट को बाय करेगा तो वो रीसेलर बनेगा, ठीक है। जब वो रीसेलर बन जाएगा तो उसको भी आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड इसके बाद जो ट्रैफिक आएगी तो उसको भी वहाँ पे आप देख पाओगे कितनी ट्रैफिक आपके वेबसाइट पे आ रही है, तो उसका भी वहाँ पे ब्यौरा शो करेगा। एंड इसके बाद टॉप यूजर्स भी आपको वहाँ पे दिख जाएंगे कि आपके जो रीसेलर्स हैं वो कितने अच्छे से काम कर रहे हैं, तो अगर कोई टॉप यूजर्स होगा तो वो भी वहाँ पे दिख जाएगा friend. And top performing product भी आप वहाँ पे देख पाओगे फ्रंट पेज पर ही कि कौन से प्रोडक्ट का डिमांड ज़्यादा है, कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा सेल हो रहा है, तो उसका भी वहाँ पे परफॉर्मेंस दिख जाएगा। एंड वर्चुअल असिस्टेंट जो हमारा ओ चैट है, जो सोना जिसको हम बोलते हैं, जो हमारा लाइव चैट करने का ऑप्शन है, तो वो हमेशा आपके onpassive इकोसिस्टम जो हमारा डैशबोर्ड है वो हमेशा आप कहीं भी रहो, किसी भी जगह रहो, किसी भी ऑप्शन में, किसी भी फीचर में रहो, वो आपको हर जगह दिखाई देगा। एंड उसको आप किसी भी सिचुएशन में यूज़ कर सकते हो, लाइव चैट कर सकते हो फ्रेंड। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है हमारे लिए। एंड इसके बाद आ, सबसे ऊपर डैशबोर्ड पर ही सबसे ऊपर राइट साइड में आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा, उसे हम बोलते हैं नोटिफिकेशन। जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा कंपनी की तरफ से तो उसमें आपको ज़रूर दिखेगा। एंड उसी के जस्ट बगल में आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइड, गाइड लिखा रहेगा। आप गाइड पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर दो ऑप्शन आएगा। पहला ऑप्शन आएगा OES video guide, यानी कि वहाँ पे एक छोटी सी वीडियो रहेगी और उस वीडियो में आपको दिखाया जाएगा, बताया जाएगा OBS यानी कि हमारा OES का डैशबोर्ड जो है, सो उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी गई। उस वीडियो को क्लिक करके आप देख सकते हो। और उसी ऑप्शन में एक और ऑप्शन यहाँ पे रहेगा OES PDF guide, यानी कि एक PDF भी आपको वहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है, उसको भी आप ओपन करके डाउनलोड करके आप देख सकते हो, समझ सकते हो। एंड onpassive इकोसिस्टम के रिगार्डिंग कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन वहाँ पे आप ले सकते हो फ्रेंड, जो इन्फॉर्मेशन अभी आपको दे रहा हूँ मैं, ठीक है। एंड इसके बाद अगर आप उसी के जो आपका गाइड का ऑप्शन है तो उसी के जस्ट बगल में आप देखोगे तो वहाँ पर एक लिखा है ऑप्शन है टूर। टूर मैंने उस पर क्लिक किया था, चेक किया था, तो टूर पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो क्या करता है कि एक एक ऑप्शन जो हमारा डैशबोर्ड पे अवेलेबल है ऑप्शन, तो एक एक ऑप्शन को वो वहाँ पे बताता है कि ये इस ऑप्शन का ये नेम है, इस ऑप्शन का ये नेम है, तो कुछ इस प्रकार से वो टूर कराता है। तो उस ऑप्शन पे क्लिक करके आप नेक्स्ट करके बैक करके एक एक ऑप्शन को वहाँ पे चेक कर सकते हो, उसका नेम भी आप जान सकते हो, समझ सकते हो फ्रेंड। आप इसको ज़रूर चेक कीजिएगा, मैंने काफ़ी अच्छे से इसको यूज़ किया है। एंड उसके बाद सिलेक्ट लैंग्वेज का भी ऑप्शन है, अगर किसी को इंग्लिश नहीं समझ में आती, किसी को अदर लैंग्वेज समझ में आती है, तो वो अपने लैंग्वेज में सेलेक्ट करके आराम से डैशबोर्ड को समझ सकता है, देख सकता है और उसकी नॉलेज ले सकता है फ्रेंड। उसके जस्ट बगल में एक और ऑप्शन है यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, वो आप उसको देख सकते हो, वो आपका नंबर है। एंड उसके बाद आपका जो जो आपका welcome bonus वहाँ पे जनरेट होगा वो भी आप उसी के बगल में दिख जाएगा आपको। एंड उसके बाद आपका प्रोफाइल, उसके जस्ट बगल में यानी कि राइट साइड में सबसे कॉर्नर में आपका प्रोफाइल वहाँ पे दिख जाएगा, आपके नेम का वहाँ पे प्रोफाइल बना रहेगा। एंड उस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो वहाँ पे कुछ और भी ऑप्शन आएंगे। पहला रहेगा प्रोफाइल, उसके बाद रहेगा एफ ए क्यूज़, उसके बाद एक दो ऑप्शन और रहेंगे। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं प्रोफाइल के बारे में। सो प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपका पूरा प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। उसमें सबसे पहला ऑप्शन रहेगा अपलोड your photo, आप अपना फोटो भी अपलोड कर सकते हो, ठीक है ना, ये आपकी मर्जी है, अपना फ़ोटो अपलोड कर सकते हो। आपको वहाँ पे नेम दिख जाएगा, अपना ओ फाउंडर का आइकन भी वहाँ पे दिख जाएगा क्योंकि आपने एज अ फाउंडर वहाँ पे रजिस्टर किया, तो ये भी आप देख सकते हो। उसके बाद आपका ज्वाइंट यानी कि ज्वाइनिंग डेट आपको वहाँ पे दिख जाएगी, यानी कि जिस डेट को आपने onpassive इकोसिस्टम में रजिस्टर किया है तो वो डेट आपको वहाँ पे दिख जाएगी। आपका ईमेल आईडी दिख जाएगा, यानी कि आपका जो आईडी है वो दिख जाएगा, आपकी आईडी दिख जाएगी, आपका आईडी का नेम दिख जाएगा, अपकमिंग प्रोडक्ट भी वहाँ पे शो होंगे, टोटल यूजर भी वहाँ पे शो होंगे। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हो my profile में ओपन करके फ्रेंड। जब आप एफ ए क्यूज पे क्लिक करोगे तब आपको यहाँ पे इकोसिस्टम की रिगार्डिंग एंड हमारे जो प्रोडक्ट अवेलेबल रहेंगे तो उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे एफ ए क्यूज अवेलेबल रहेंगे फ्रेंड। जैसे कि यहाँ पे इकोसिस्टम हो गया हमारा, ओ मेल हो गया, ओ नेट हो गया, ओ चैट हो गया, तो इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग यहाँ पे एफ ए क्यूज़ अवेलेबल हैं। आप इस पर क्लिक करके इनके जो एफ ए क्यूज़ हैं उसको आप देख सकते हो, समझ सकते हो। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे, उसके आंसर भी यहाँ पे दिए जाएंगे, तो उसको आप पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। काफ़ी अच्छी नॉलेज दी गई है। मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि एफ ए क्यूज़ आप जाके जरूर पढ़िए इकोसिस्टम की रिगार्डिंग और हमारे जो प्रोडक्ट अवेलेबल है उसके रिगार्डिंग। ये आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज देने वाली है फ्रेंड, इसको जरूर देखिएगा, समझिएगा। एंड उसके बाद आपका जो तीसरा ऑप्शन है वो है टिकट स्टेटस, यानी कि अगर आपने कोई टिकट रेस किया है तो उसका स्टेटस यहाँ पे दिख जाएगा कि आपका वो पेंडिंग में है या सॉल्व हो गया या क्लोज हो गया, वो सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी वहाँ पे। एंड उसके बाद हमारा यहाँ पे एक और ऑप्शन है यूज़र मैनुअल। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूज़र मेनू पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ओ ई एस यानी कि onpassive इकोसिस्टम का ओ मेल, ओ चैट, ओ नेट, इन सारी चीज़ों का यहाँ पे यूज़र मैनुअल दिया गया है, यानी कि किस प्रकार से आपको इसको यूज़ करना है। O E S onpassive ecosystem को किस प्रकार से आपको रजिस्टर करना है, किस प्रकार से अंदर जाना है, लॉगिन करना है, कैसे यूज़ करना है, एक एक फीचर को कैसे यूज़ करना है, वो क्या है, कैसे है, एक एक पॉइंट को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। सो प्लीज़ यूज़र मैनुअल को आप लोग डाउनलोड कीजिएगा, या पीडीएफ के रूप में दिया गया है, इसको आप लोग डाउनलोड कीजिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, समझिएगा, काफ़ी अच्छी नॉलेज आपको यहाँ पे मिलने वाली है। एंड uh, जैसा कि हसन ने बोला था ना कि हर एक चीज़ के रिगार्डिंग यहाँ पे गाइड किया जाएगा, बताया जाएगा, समझाया जाएगा, वीडियो अवेलेबल रहेगी, पीडीएफ अवेलेबल रहेगा। सो डेफिनेटली अवेलेबल है फ्रेंड, आप उसको डाउनलोड करके पढ़िए, काफ़ी अच्छी नॉलेज आपको यहाँ पे मिलने वाली है। जो मैं आपको बता रहा हूँ वो सारी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल होने वाली हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसको एज अ पब्लिकली शेयर मत कीजिएगा, ये सिर्फ और सिर्फ फाउंडर्स के लिए, तो उसको आप खुद डाउनलोड करो एंड खुद आप उसको रीड करो। ओके एंड uh, यहाँ पे ओ ई एस यानी कि onpassive इकोसिस्टम के रिगार्डिंग भी रहेगा, हमारे जो प्रोडक्ट अवेलेबल रहेंगे, जो जो प्रोडक्ट यहाँ पे अवेलेबल होते जाएंगे हर एक प्रोडक्ट के रिगार्डिंग यहाँ पे यूज़र मैनुअल यहाँ पे दिया जाएगा पीडीएफ के रूप में, तो उसको आप लोग अच्छे से समझ पाओगे फ्रेंड।
उसके बाद लास्ट ऑप्शन है लॉग आउट, यानी कि अगर आपको onpassive इकोसिस्टम को लॉग आउट करना है तो उस पर क्लिक करके आप लॉग आउट कर सकते हो। अब हम बात करते हैं फ्रेंड डैशबोर्ड के लेफ्ट साइड की। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड पे अगर आप देखोगे तो सबसे पहला ऑप्शन आपको मिल जाएगा मार्केट प्लेस। मार्केट प्लेस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे अपकमिंग प्रोडक्ट की लिस्ट यहाँ पे मिल जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आपका जो बोनस वगैरह जो यहाँ पे होगा, जो आपका वेलकम बोनस होगा वो भी आपका दिख जाएगा, वॉलेट बैलेंस दिख जाएगा, तो इसको आप देख सकते हो। माई वॉलेट पे एक दूसरा ऑप्शन रहेगा माई वॉलेट, उस पर क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपका जो आ, जो क्रेडिट जनरेट हुआ रहेगा वो भी आप देख सकते हो, उसको आप ऐड कर सकते हो अपने वॉलेट में एंड उसका एक्सचेंज रेट भी देख सकते हो, वन क्रेडिट बराबर एक डॉलर, राइट। तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो एंड ट्रांजैक्शन भी उसका आप देख सकते हो। एंड उसके बाद तीसरा हमारा ऑप्शन है माई यूजर्स का। माई यूजर्स पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपने यूजर्स को देख सकते हो एंड ये आपको आने वाले टाइम में दिख जाएंगे, अगर आपको अभी नहीं दिख रहे हैं तो आने वाले टाइम में दिख जाएंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है माई सब्सक्रिप्शन, यानी कि अगर आप किसी प्रोडक्ट को बाय करोगे तो इस पर क्लिक करके उसका पूरा डिटेल आप यहाँ पे ले सकते हो। जो प्रोडक्ट को बाय करोगे उसका नेम यहाँ पे रहेगा और उसका आपने किस दिन बाय किया था, सब्सक्रिप्शन स्टार्ट डेट, तो वो भी आप देख सकते हो, किस दिन उसका सब्सक्रिप्शन एंड होने वाला वो भी आप देख सकते हो, ठीक है ना। एंड उसका जो कमीशन उससे जनरेट हुआ है वो भी आप देख पाओगे एंड जो भी सारी चीज़ें हैं उसका पूरा डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगा फ्रेंड। एंड नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पे ऑप्शन है माई ऑर्डर्स, अगर आपने किसी प्रोडक्ट को ऑर्डर किया है बाय करने के लिए, ठीक है ना, तो उसका पूरा डिटेल यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आपका ऑर्डर आईडी दिख जाएगा, ऑर्डर डेट दिख जाएगा, एक्चुअल क्रेडिट दिख जाएगा, सेल क्रेडिट दिख जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। ये आपको आने वाले टाइम में ऑटोमेटिक आपको समझ में आने वाले हैं। कुछ चीज़ें आपको अभी समझ में आ रहे होंगे और कुछ चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे आपको समझ में यहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड। सो लास्ट में एक दो ऑप्शन और है जिसकी टिकट स्टेटस वगैरह, तो उसको भी आप चेक कर सकते हो। तो आने वाले टाइम में ये सारी चीज़ें आपको ऑटोमेटिक सारी चीज़ें आपको समझ में आने वाली हैं। एंड जो मैंने आपको पीडीएफ के बारे में बताया, सो पीडीएफ आप लोग जरूर डाउनलोड कीजिएगा, पढ़िएगा, आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज होने वाली। उसको पढ़ने के बाद आप onpassive इकोसिस्टम को काफ़ी अच्छे से यूज़ कर पाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं है फ्रेंड। एंड आने वाले टाइम में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे ऑप्शन, बहुत सारे प्रोडक्ट और भी इंपॉर्टेंट फीचर्स यहाँ पे हमारे onpassive इकोसिस्टम में डैशबोर्ड पर ऐड होने वाले हैं। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, जो ऑप्शन है उसको आप यूज़ कीजिए, उसको समझिए एंड आने वाले टाइम में बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे फ्रेंड, कोई भी दिक्कत नहीं है। आई होप आप onpassive इकोसिस्टम को एंजॉय कर रहे होंगे। जो लोग इंटर नहीं कर चुके हैं, जो लोग रजिस्टर नहीं किए हैं, वो लोग यहाँ पे प्रयास कर रहे होंगे। सो डेफिनेटली आप प्रयास करते रहिए, डेफिनेटली आप आज नहीं तो कल यहाँ पे इंटर हो जाएंगे, लॉगिन कर जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है फ्रेंड। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, सो प्लीज़ मैक्सिमम से मैक्सिमम फाउंडर के साथ शेयर कीजिए। एंड अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।